कल सुबह आठ बजी समाप्त हो जाएगी, कल सुबह आठ बजी पंचनी तिथी होगी, कल किसी भी तरह से करवा चौध का व्रत नहीं हो सकता, मैं सब के व्रती सम्मान व्यक्त करता हूँ, due respect to everybody, but as per scriptures, as per traditions, as per calculations, करवा चौध आजी है, आप सब के साथ करवा चौध का व्रत प्रारंग करते हैं, आप अपना अपना बीपक जला लेजिए, आज हम आचमन नहीं करेगे, क्योंकि आपका जो ब्रत नहीं करेगे, वो निर्जल है, निर्जला है, इसलिए आचमन नहीं होगा, जैसे हमेशा होता है, नीकद्यलाएं, और फिर हम संकल्ब करेंगे, उसके बाद गनपती का फूजन होगा, फिर गौरी का फूजन होगा, फिर आप कथा सुनेंगे, फिर ठानी कर इक्रमा होगी, फिर ख्रमा य आपने आराम से दीपक जलाएं, हम बहुत शांती से, ध्यान से, पूजन करेंगे आपके साथ, ये पर्व साल में एक बार आता है, और बहुत पवित्र और दंधीर पर्व है,